प्रदेश ने इस मामले में कॉंग्रेस पर जमकर निशाना साथते हुए बुपेश बगेल और उनके मंत्रियों को नशे का ब्रैंड अंबैसेडर बताया है भाजपा ने कॉंग्रेस पर आरोप लगाते हुए कहा कि अपने तीन दिवसी दोरे पर छतिसगर आये चुनाओ अधिकारी ने भी ये मान लिया है कि प्रदेश में शराब और ड्रक्स का धंदा फल फूल रहा है इसके चलते कई जिलों के कलेक्टर और स्पी को इस धंदे को रोक लगाने की निर्देश दिया गया है भाजपर प्रवक्ता नलेश ठोकने ने कहा कि कॉंग्रेस के मंतरी का शराब पीने का तरीका बताते हुए और बिडी पीते हुए एक वीडियो वारल हुआ है जिससे साफ होता है कि प्रदेश सरकार नशा मुक्त की तरफ नहीं नशे को और बढ़ावा दे रही है उपेश पघेल और उनके मंतरी नशे के ब्रैंड बैजिडर बनके बैठे हुए है प्रदेश भर में शराब की महग घुल चुकी है शराब बंदी का वादा करने वाली कॉंग्रेस सरकार प्रदेश में शराब बंद करने की जरूरत नहीं होने की बात कर रही है और कल उनका वक्त तब आया है कि चुनाओं से पहले सराब और ड्रक्स का ट्रांस्पोर्टेशन है उस पे रोक लगनी चाहिए भारती जन्ता पार्टी ने समय समय पर 36 गड़ सरकार को आयना दिखाने के काम किया है और अब चुनाओं आयोग ने बोलकर 36 गड़ सरकार को पूर्ण रूप से बेनकाब कर दिया है 36 गड़ में अवेद सराब और ड्रक्स का ट्रांस्पोर्टेशन वित्रन होता है यह इसी पर आज की प्रेज ब्रिफिंग रखी गई है कल मानिनी कुमारी सहलजा जी महासमुन के दोरे में थी उन्होंने इस परस्ट मुकर गई कि 36 गड़ में सराब बंदी की जरूरत नहीं है पहले भुपेश बगेल जी मुकरे अब कुमारी सहलजा जी मुकर गई वहीं कवासी लख्मा जी का वीडियो आद दिखा है कि वो एक पकार से इस ख़बरों में अपडेट रहने के लिए जुड़ रही है इस वीडियो को लाइक कीजे शेर कीजे और चानल को सबस्क्राइब कीजे